Hi friends, welcome back to another video. और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे ये लिंक लिस्ट बेस्ड क्वेश्चन। बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है और ये मीडियम लेवल का प्रॉब्लम है, तो डायरेक्टली हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पर हमें एक लिंक लिस्ट दिया होगा और जिसमें पहला नोड गिवन है कि वो ऑड होगा, राइट। तो ये ऑड है, अगला वाला ऑब्वियसली बात है इवन होगा, फिर ऑड, फिर इवन एंड ऑड। अब इसमें बोला गया कि आप ऑड को ना एक साइड रख दो, जैसे one three five, one three five को पहले रखना है एंड फिर इवन वाले को टू एंड फोर को बाद में रखना है। अच्छा, कोइंसिडेंटली यहाँ पर नंबर्स भी ऑड हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ नंबर्स ऑड होंगे। जैसे यहाँ ट्वेंटी वन भी होता तब भी ये इवन ही कहलाता, क्योंकि यहाँ इवन एंड ऑड पोजीशन की बात कर रहे हैं रेदर देन नोड के वैल्यू की। तो इसको मिटा देते हैं। तो अब थोड़ी सी स्ट्रेटजी डिस्कस करते हैं कि इसको कैसे हम करेंगे। तो क्या कर सकते हैं, पहले वाले नोड का नाम रख देंगे लेट से प्रीवियस एंड दूसरे वाले को लेट से करंट रखते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, तो बेसिकली हम यहाँ लिंक चेंज कर देंगे, है ना। लिंक कुछ को तोड़ेंगे, कुछ नए लिंक्स जोड़ेंगे और ये चीज़ अचीव करने की कोशिश करेंगे। तो क्या कर सकते हैं, प्रीवियस से आप क्या पॉइंट कर दो, करंट का नेक्स्ट। इससे देखो ये वाला लिंक हमारा बन जाएगा। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, previous dot next equal to current का नेक्स्ट, राइट। और फिर प्रीवियस को अपडेट कर दो यहाँ जहाँ पर करंट है एंड करंट को मूव कर दो आगे, राइट। तो इसको करने के लिए क्या लिखेंगे हम लोग, हम लोग लिखेंगे previous equal to current and current equal to current का नेक्स्ट, राइट। फिर वही स्टेप रिपीट करेंगे, प्रीवियस के नेक्स्ट से करंट का नेक्स्ट पॉइंट करेंगे एंड फिर प्रीवियस को अपडेट कर देंगे एंड करंट को भी आगे मूव कर देंगे। तो ये दोनों स्टेप से हो जाएगा हमारे। फिर प्रीवियस के नेक्स्ट से करंट का नेक्स्ट पॉइंट करेंगे एंड प्रीवियस को अपडेट कर देंगे एंड करंट को भी अपडेट कर देंगे, राइट। तो आप देख सकते हो अब हमें किसी को पॉइंट करने की ज़रूरत नहीं। देखो फोर किसी को पॉइंट नहीं कर रहा है एंड राइट। तो हमारा दो डब्बा ऐसे बन गया, एक ये वाला लिंक वाला बन गया और एक दूसरा लिंक ये बन गया। और प्रीवियस किसको पॉइंट कर रहा है, फोर को। तो यहाँ पर है प्रीवियस और यहाँ पर है करंट।
करंट फाइव को पॉइंट कर रहा है, राइट। तो हमें कहाँ पर रुक जाना है, हमें रुक जाना है जब करंट का नेक्स्ट जो है वो नल हो जाए। अब यहाँ पर करंट का नेक्स्ट नल है, तो एक चीज़ और हमें चेक करनी पड़ेगी, करंट का नेक्स्ट नल चेक करने से पहले चेक करना पड़ेगा कि कहीं करंट ही तो नल नहीं है। जैसे यहाँ ऑड नंबर ऑफ लेंथ है लिंक लिस्ट का फाइव है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि करंट का नेक्स्ट नल हो रहा है। अगर इवन लेंथ का हम लोग लिंक लिस्ट लेंगे तो वहाँ करंट ही नल हो जाएगा। वो सिनेरियो भी अभी हम लोग देखेंगे। तो ऐसे ही मैं लिख देता हूँ current not equal to null and जो यहाँ पर सिनेरियो फिट हो रहा है वो करंट का नेक्स्ट नल नहीं होना चाहिए, राइट। तब तक हमें ये स्टेप रिपीट करना है। और एक चीज़ और ध्यान देना है, जैसे यहाँ ऑड लेंथ का है, ऑड लेंथ में क्या होगा, जब लिंक लिस्ट का लेंथ ऑड होगा तब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करंट से ये सेकंड वाले को पॉइंट करना पड़ेगा, क्योंकि सेकंड वाला ही नोड हमेशा क्या होगा, सेकंड टुकड़े का पहला नोड होगा। तो यहाँ पर पहला टुकड़ा ये है, दूसरा टुकड़ा ये है। तो एक काम करेंगे, हमेशा सेकंड नोड को ना लेट से इसका नाम रख देंगे हेड टू, हेड टू रख देंगे। और यहाँ पर क्या लिखेंगे, करंट का next equal to head two. And एक काम और करना पड़ेगा हमें, जो प्रीवियस है वो फोर है और फोर बेसिकली किसको पॉइंट कर रहा है, फाइव को। तो यहाँ के नेक्स्ट जो है इसको पॉइंट कर रहा है ऐसे, राइट। तो ये लूप बन जाएगा, यहाँ से आएगा और फिर ऐसे गोल गोल घूमता रहेगा। तो ये लूप भी हमें नहीं चाहिए। तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम करेंगे प्रीवियस का नेक्स्ट इक्वल टू नल, ताकि ये लूप का जो फॉर्मेशन हो है ना, ये ना हो, ये नल को पॉइंट करे, राइट। अब एक इवन लेंथ का लिंक लिस्ट देख लेते हैं ताकि हमें आगे के स्टेप लिखने में आसानी हो। तो यहाँ मैं इवन लेंथ का लिंक लिस्ट ले लेता हूँ, वन टू थ्री एंड फोर। तो जो टुकड़ा मिलेगा हमें, तो ये ऑड वाला होगा, odd even odd even. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि यहाँ पर हम नोड की वैल्यू की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर कुछ भी वैल्यू हो सकता है, हम यहाँ पोजीशन की बात कर रहे हैं। तो ऑड वाला ऑड से जुड़ेगा, इवन वाला इवन से जुड़ेगा। तो दो टुकड़ा बनेगा बेसिकली, एक बनेगा वन थ्री एंड दूसरा टू एंड फोर। और फिर बाद में हम क्या करेंगे, इस टुकड़े को ऐसे लिंक कर देंगे। अब फिर से वही स्टेप रिपीट करते हैं, यहाँ लिखते हैं प्रीवियस और यहाँ लिखते हैं करंट। तो जैसा कि प्रीवियस के नेक्स्ट में करंट का नेक्स्ट डाल दिया तो ये वाला लिंक बन गया। फिर प्रीवियस को अपडेट करेंगे, जैसा कि करते हैं, और करंट को आगे मूव कर देंगे। फिर प्रीवियस के नेक्स्ट से करंट का नेक्स्ट पॉइंट करेंगे एंड प्रीवियस को अपडेट कर देंगे एंड करंट को भी अपडेट कर देंगे। अब यहाँ करंट क्या हो गया, करंट का नेक्स्ट तो नल नहीं है, करंट तो नल नहीं, लेकिन करंट का नेक्स्ट क्या है, नल है फ्रेंड्स, राइट। तो यहाँ हम रुक जाएंगे। अब अगर हम देखें तो पहला वाला टुकड़ा ये बन चुका है, दूसरा वाला टुकड़ा ये बन चुका है, राइट। अब थ्री जो है ये प्रीवियस जो है थ्री को पॉइंट कर रहा है, राइट। और हम हमें क्या करना है, थ्री से अब टू को पॉइंट करना है। तो टू का नाम ऑलरेडी हमने डिस्कस किया था कि इसका हेड टू रख देंगे ऐसी, ठीक है। तो हेड टू से अब एल्स ऑड नहीं है तो क्या है, इवन होगा। तो इवन वाले में क्या करेंगे हम लोग, प्रीवियस से प्रीवियस के नेक्स्ट से हम लोग क्या पॉइंट कर देंगे, हेड टू। I think ये एल्गोरिथम फॉलो करके ये हम कोड कर पाएंगे। तो डायरेक्टली अब कोडिंग पैनल पे चलते हैं एंड कोड करते हैं। तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं, ऐसा तो नहीं हेड नल हो। अगर हेड नल है तो कुछ करना ही नहीं है, राइट। तो रिटर्न कर देना है हेड कि भाई साहब हेड नल है तो कोई नोड ही नहीं है, तो कुछ रीअरेंजमेंट करना ही नहीं है। अगर हेड नल नहीं है तब हम सारा काम करते हैं। तो यहाँ बनाते हैं लिस्ट नोड और एक बनाते हैं प्रीवियस, जैसा डिस्कस किया था कि हेड को पॉइंट करेगा और करंट जो होगा हेड के नेक्स्ट को पॉइंट करेगा। तो current equal to head dot next. और एक चीज़ और हम लोग ने डिस्कस किया था कि एक लेंगे हेड टू जो सेकंड वाले पार्ट का फर्स्ट एलिमेंट को पॉइंट करेगा, तो बेसिकली वो सेकंड एलिमेंट को पॉइंट करेगा। तो यहाँ लिखते हैं head two equal to current, right. तो यहाँ बेसिकली मैं एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ कि अगर दो नोड हैं या तीन नोड है तो इस दूसरे वाले नोड को हम क्या नाम दे रहे हैं, हेड टू, जो कि हेड का नेक्स्ट है, राइट। तो हेड का नेक्स्ट बेसिकली करंट है, तो head two equal to current लिख दिया या हेड डॉट नेक्स्ट भी लिख सकते थे। अब हमें एक चीज़ और काउंट करना था कि ये नंबर ऑफ नोड्स जो हैं ऑड है कि इवन, तो इसके लिए क्या ले लेते हैं, एक ले लेते हैं आई और इनिशियली वैल्यू ज़ीरो दे देते हैं और फिर लिखते हैं while current not equal to null and current का नेक्स्ट क्या हो, ये भी नल ना हो, राइट। तो आई की वैल्यू सबसे पहले बढ़ा लेते हैं क्योंकि एक लेंथ होगा तभी यहाँ पर आया है, एंड प्रीवियस के नेक्स्ट में डाल देते हैं हम लोग करंट का नेक्स्ट एंड प्रीवियस में डालते हैं करंट, प्रीवियस को आगे बढ़ा देते हैं बेसिकली, एंड करंट को भी यहाँ पर क्या कर रहे हैं, आगे बढ़ा देते हैं जैसा कि हम लोग ने डिस्कस किया था, राइट।
अगर ऑड लेंथ का हो तो कैसे पता चलेगा? I modulus two double equal to one. अगर ऐसा हो, ऑड लेंथ का हो, तब हम क्या करेंगे, करंट का नेक्स्ट जो है वो क्या हो जाएगा, हेड टू हो जाएगा, एंड प्रीवियस का नेक्स्ट जो है वो क्या हो जाएगा, नल हो जाएगा। अगर वो इवन लेंथ का है तब हमें क्या करना पड़ेगा, प्रीवियस का नेक्स्ट जो है जस्ट हेड टू करना पड़ेगा। और फिर I think we are sorted. अब हम लोग डायरेक्टली हेड रिटर्न कर सकते हैं, तो रिटर्न करते हैं हेड। अब रन करके देखते हैं, तो सैम्पल टेस्ट केसेस एक्सेप्ट हो रहे हैं फ्रेंड्स। अब इसको सबमिट करते हैं, तो ये सबमिट हो रहा है एंड हंड्रेड परसेंट solution को बीट भी कर रहा है। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।